नमस्कारम सद्गुरु, मैं काल भैरव के बारे में जानना चाहती हूँ। कृपया इस पर थोड़ा प्रकाश डालिए।
अंधकार पर प्रकाश कैसे डाला जाए? काल भैरव का अर्थ है, वो जो काले हैं, यह उनका एक आयाम है। हमें उन पर प्रकाश नहीं डालना चाहिए। इसे कई तरीकों से देखा गया है। यह शिव का एक भयंकर रूप है। जब शिव विनाश फैलाने लगे, किसी चीज़ का विनाश नहीं, समय का विनाश। दुनिया की हर भौतिक चीज़ की समय सीमा होती है, है ना? अगर मैं आपके समय का विनाश कर दूँ तो सब खत्म हो जाएगा। देखिए, अभी आपकी घड़ी चल रही है, लुप टुप लुप टुप। घड़ी के साथ साथ आपके अंदर भी कुछ चल रहा है, है ना? मान लीजिए कि हम सब कुछ फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं,
Over.
खत्म, है ना?
<laughs> So, Kal Bhairav means just that.
तो काल भैरव का भी यही अर्थ है। क्योंकि ज्यादातर लोग जीवन अच्छे से जीने का फैसला नहीं करते, उनकी एक इच्छा होती है कि कम से कम वो एक शानदार मौत पाना चाहते हैं। तो काल भैरव शिव का एक भयंकर रूप है। इस बात की गारंटी थी कि अगर आप काशी आते हैं तो आपको मुक्ति मिल जाएगी, चाहे आप पूरा जीवन कितने भी घटिया प्राणी रहे हों। तो सभी घटिया लोगों ने काशी आना शुरू कर दिया, क्योंकि उन्होंने जीवन को बुरे ढंग से जिया था और वो मरना शानदार तरीके से चाहते थे।
Badly. And
इससे घटिया लोगों की संख्या बढ़ने लगी। तब शिव बोले, इतने घटिया लोगों की वजह से ये जगह घटिया होती जा रही है, इसे कंट्रोल करना होगा। तो उन्होंने काल भैरव का रूप ले लिया और इसे भैरवी यातना कहते हैं। यानी कि जब मौत का पल आता है, आप जो कुछ भी रहे हैं, आपके कई सारे जीवन काल उभर आएँगे एक ही पल में, भयंकर तीव्रता के साथ। और जो भी दर्द, सुख और दुख आपके साथ होना चाहिए वो सब हो जाएगा। इसे कई जीवन कालों में होना था, लेकिन ये एक पल से कम समय में हो जाएगा। लेकिन ये इतना तीव्र होगा कि आप झेल नहीं पाएंगे।
इसे भैरवी यातना कहते हैं। आप यातना का मतलब जानते हैं? यातना का मतलब है सबसे बुरी पीड़ा। ऐसा आपके साथ नरक में होता है, पर वो इसे आपके साथ यहीं कर देंगे। तो जब आप उस तरह का काम करना चाहते हैं तो आपकी कॉस्ट्यूम भी वैसी होनी चाहिए। इसीलिए वो सही तरह की कॉस्ट्यूम में आते हैं और बिल्कुल भयंकर दिखते हैं। अगर वो अच्छे दिखते तो वो बहुत दुष्टता होती।
If somebody
अगर कोई अच्छा दिखता है और बुरे काम करता है तो ये दुष्टता होगी।
evil, if somebody must look terrible,
अगर किसी को भयंकर काम करने हैं तो कम से कम उसे भयंकर दिखना चाहिए, है ना?
so
इसीलिए शिव ने सही तरह की कॉस्ट्यूम पहनी और काल भैरव बन गए, ताकि वो आपके लिए भैरवी यातना बना सकें।
put on to create
ऐसा भयंकर दर्द पैदा करने के लिए जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की होगी, लेकिन सिर्फ़ एक पल के लिए, ताकि उसके बाद आप में अतीत का कुछ भी बाकी न रहे।
not imagine just for a moment, doing
अपने सॉफ्टवेयर को मिटाने से दर्द होता है है ना? लेकिन ऐसा मरते वक्त होता है, आप कुछ नहीं कर सकते।
run.
आप भाग नहीं सकते। हाँ, आप भाग नहीं सकते। लेकिन वो इसे कम से कम समय में पूरा कर देते हैं। अगर पीड़ा को जल्दी पूरा होना है तो हमें इसे बहुत ज़्यादा तीव्र बनाना होगा, तभी ये जल्दी खत्म होगी।
We must make it super
अगर ये हल्की है तो हमेशा के लिए चलती रहेगी।